दोस्तो आठ मार्च की रात को महिला प्रीमियर लीग के दूसरे सीजन में एक और धड़कन रोक देने वाला मैच देखा गया दिल्ली कैपिटल्स और यूपी वरियर के बीच में हुई इस भिडेंत में दिप्ती सर्मा गेंद और बल्ले से ऐसी चमकी की दिल्ली की आँखे चका चौन्द हो गई पहले तो उन्होंने बल्लेबाजी करते हुए यूपी को 149 रनों का लच्छ निलारित करने में बड़ी भूमी का निभाई वही फिर गेंदवाजी में चार विकेट लेकर दिल्ली को उन्ही के घर में लच्छ से एक रन से महरूम कर दिया इस मैच का हर एक कोबर में एक नया रोमांच देखने को मिल रहा था आखिरकार दिप्ती सर्मा का योगदान सफल रहा और यूपी ओरियर ने इस मैच को एक रनों से जीत लिया